तो फर्स्ट आर्टिकल है science and technology research and development point of view से दीपक पेंटल के द्वारा लिखा हुआ ये आर्टिकल है। इनका ये कहना है कि यूनेस्को के जो स्टार्ट्स हैं, मतलब उनकी जो द्वारा जो डेटा दिए जाते हैं उनके हिसाब से देखें तो ग्लोबल एक्सपेंडिचर जो कि रिसर्च एंड डेवलपमेंट पे होता है वो है लगभग 1.7 ट्रिलियन डॉलर। तो ये तो हो गया वर्ल्ड कम्युनिटी के द्वारा, ओवरऑल पूरी दुनिया के द्वारा कितना पैसा खर्च किया जाता है। इंडिया कहाँ स्टैंड करता है? तो ऐसे में जो मेजरमेंट किए जाते हैं, जिन स्केल्स पे ये चेक किया जाता है कि कौन सा कंट्री किस कैटेगरी में आता है, तो उसके लिए ग्रॉस डोमेस्टिक एक्सपेंडिचर जिस on R R and D, that means हम इसको बोलेंगे जी ई आर डी। ये हो गया एक तरीके से कि जितनी जी डी पी है एक कंट्री की, उसका कितना परसेंट जो है वो खर्चा किया जा रहा है रिसर्च एंड डेवलपमेंट पे, ठीक है। तो ऐसे में अगर हम हमारे यहाँ पर ग्राफ की बात करें, अभी यहाँ मतलब ग्राफ दिया हुआ उसका सीधा डेटा हमारे पास में अवेलेबल है कि इंडिया जो है वो बहुत ही कम पैसा खर्च करता है रिसर्च एंड डेवलपमेंट में, जीडीपी का सिर्फ कितना पॉइंट सिक्स सिक्स परसेंट, जो कि अपने आप में एक परसेंट से भी कम हो गया। दूसरी तरफ हम एक, एक दूसरी तरफ अगर हम देखें, हम वर्ल्ड में सुपर पावर बनना चाह रहे हैं, आत्मनिर्भर बनना चाह रहे हैं, और हमारा जीडीपी का जो एक हिस्सा है वो केवल पॉइंट सिक्स परसेंट ही खर्च किया जा रहा है रिसर्च एंड डेवलपमेंट पे, तो ये बहुत ही कम है as compare to all those powers, जैसे कि दूसरी जो इकोनॉमिक इमर्जिंग इकोनॉमीज़ हैं या जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं, जो ईस्ट एशियन कंट्रीज़ हैं जिनसे हम अपने आप को कंपेयर करते हैं, for example South Korea, Japan, Taiwan, इनसे तो बोला इनके कंपैरिजन में हम रिसर्च एंड डेवलपमेंट में बहुत कम पैसा खर्च करते हैं। दूसरा वर्स्ट सिनेरियो क्या आ रहा है कि पिछले कुछ सालों में ये जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट के लिए जो अलोकेशन होता है, बजटरी अलोकेशन, वो डाउनवर्ड ट्रेंड में है, मतलब लगातार कमी देखने को मिल रही है। आज अगर हम देखें तो 2022-23 का जो बजट है इसमें फिर से अभी जो स्टेटमेंट रिलीज हुए हैं रिसर्च एंड डेवलपमेंट के लिए वो एकदम फंसे पड़े हैं, दैट मीन्स ज़्यादा कुछ इसमें इन्वेस्टमेंट नहीं किया जा रहा है सरकार के द्वारा। फाइनेंस मिनिस्टर का जो बजट स्पीच था अभी 2022-23 का, उसमें दो रेफरेंसेस दिए गए हैं रिसर्च एंड डेवलपमेंट के लिए, मतलब research and develop R and D से रिलेटेड इश्यूज पर दो कंसिडरेशन रखे गए हैं। पहला तो कि डिफेंस रिसर्च एंड डेवलपमेंट जो है उसमें अब प्राइवेट सेक्टर का भी रोल आएगा, स्टार्टअप इकोसिस्टम को भी प्रमोट किया जाएगा और एकेडमिया को भी दिया जाएगा। तो ऐसे में डिफेंस बजट जो है वो आप देखो लगभग लगभग जितना अलोकेट किया जा रहा है ना डिफेंस के लिए बजट, प्रोक्योरमेंट और ये सारे किए जाते हैं इक्विपमेंट, उसका 25% जो है खर्चा वो इस पे दिया जाएगा, ठीक है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट के लिए। इसके अलावा दूसरा जो पॉइंट है कि सनराइज अपॉर्चुनिटीज़ पे फोकस किया जाएगा सरकार के द्वारा, जैसे artificial intelligence, geospatial system, that means ये ऊपर से जो सैटेलाइट्स का यूज़ करना है ना, और ज्योग्राफिकली चीज़ों को एक्सेस करना, मिनरल्स के बारे में एक्सप्लोरेशन करना, ड्रोन हो गया, सेमीकंडक्टर चिप्स हो गई, या फिर Space, जेनोमिक्स। जेनोमिक्स का मतलब आप जानते हो जिसमें हम जीन एडिटिंग और इनके बारे में पढ़ते हैं, या फिर आप देखते हो pharmaceuticals, green energy, clean mobile mobility system, बोला इन पे हम Research and Development और ज़्यादा इंक्रीज़ करेंगे। अब इनको सनराइज़ क्यों बोला है? ये अपने आप में प्रॉमिसिंग है कि आने वाले फ्यूचर में ये अपने आप में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाले हैं कंट्री की इकोनॉमी में। अब सवाल ये है कि यहाँ पर एकेडमिया के साथ में कोलैबोरेशन किया जाएगा, तो राइटर यहाँ पर ये बोलना चाह रहे हैं कि सनराइज अपॉर्चुनिटीज़ आपने रिकॉग्नाइज तो कर दी, पर आ, क्या आपने उनके लिए एक्स्ट्रा प्रोविज़न किए हैं, बजट में कुछ एक्स्ट्रा पैसा अलोकेट किया है? तो उसका आंसर है नॉट एडिक्वेटली। तो इसका मतलब क्या है कि रिकग्निशन तो सरकार के पास में है बट डेडिकेशन नहीं है। फिर इसके बाद में इकोनॉमिक सर्वे को यहाँ पर कोट कर रहे हैं कि 2021-22 का बजट, वो जो इकोनॉमिक सर्वे आया जो कि बजट से पहले ही रिलीज हुआ, उसमें सीधा सा इकोनॉमिक सर्वे में किया हुआ है कि हमें Research and Development पर ज़्यादा फोकस करना होगा। हमारे यहाँ पर बहुत कम इन्वेस्ट किया जाता है Research and Development में। मतलब सरकारी डॉक्यूमेंट ये बात बोल रहा है, उसके बावजूद सरकार वहाँ पर एलोकेशन अच्छा नहीं कर रही, तो बोलो वो ठीक नहीं है। इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 ने सजेस्ट किया कि हमारा जो अभी करंट जीडीपी का कितना 0.7% हम खर्च कर रहे हैं किस पे, Research and Development पे, तो उसको बढ़ा करके हमें ले जाना है 2% तक। तो इस सिचुएशन में अगर देखें तो हम तो अभी भी 0.66% पे हैं, तो ये चीज़ कहीं ना कहीं डिस्करेजिंग है। दूसरी तरफ वेस्टर्न और ईस्टर्न एशियन इकोनॉमीज़ की बात करो, जहाँ पर उनकी, उन पर्टिकुलर कंट्रीज़ की जीडीपी का बहुत बड़ा हिस्सा जो है वो Research and Development पे खर्च किया जाता है। इसके अलावा कुछ सर, ये इकोनॉमिक सर्वे ने ये भी सजेस्ट किया कि प्राइवेट सेक्टर का कंट्रीब्यूशन हमें बढ़ाना चाहिए। अभी करंटली प्राइवेट सेक्टर का Research and Development में कितना कंट्रीब्यूशन है, सौ रुपये अगर Research and Development पे खर्च हो रहे हो तो उसमें से सैंतीस रुपये प्राइवेट सेक्टर दे रहा है। अब इसको ज़रूरत है कि 37% से इंक्रीज करके 68% तक ले जाया जाए प्राइवेट सेक्टर का जो कंट्रीब्यूशन है आर एंड डी में। ठीक है, पर सवाल यह है कि इसके लिए शुरुआत कौन करे। देखो प्राइवेट सेक्टर तो हमेशा प्रॉफिट मेकिंग के लिए आता है, अगर कुछ भी नया करना है, किक स्टार्ट लेना है, तो उसके लिए सरकार को ही एक लीड रोल प्ले करना होता है। तो इस केस में बजटरी एलोकेशन को इंक्रीज करना बहुत ज़रूरी था। इसके आगे अगर देखें तो जो एक कॉम्प्रिहेंसिव रिपोर्ट अगर हम देखें कि इंडिया में वाकई में आर एन डी में कौन-कौन से सेगमेंट में सरकार के द्वारा पैसा खर्च किया जाता है, तो एक तो देखो department of science and technology D S T, उसमें इसके द्वारा ये पूरी दी गई है अपनी डिटेल, जिसमें ये था कि 2000 मतलब डीएसटी के द्वारा ये रिपोर्ट रिलीज़ की गई है कि इंडिया में कहाँ कहाँ पर आर एन डी में पैसा खर्च होता है। तो 2017-18 में आर एन डी के हिसाब से अगर देखें तो जितना अलोकेशन हुआ उसका 61.4% हिस्सा तो केवल डीआरडीओ के पास चला गया। इसके अलावा मतलब 61.4% है ना, वो तो डीआरडीओ के पास चला गया टोटल, है ना। इसके अलावा DS department of space 19%, atomic energy की बात करो तो उसका कितना, उसको कितना मिला है 10.8%, और 37% जो बच गया वो फिर बाद में बचा हुआ जनरल और जनरल आर एन डी एजेंसीज जैसे कि Indian council of agriculture research या C S I R, D S T, इनके लिए बोला बचा हुआ छोड़ दिया। पॉइंट क्या आ रहा है कि यहाँ पर हमारे अलोकेशन, जिनको सनराइज अपॉर्चुनिटी हम बोल रहे थे ना ऊपर, उनके लिए अलोकेशन कितना कम है, ये वाकई में बहुत ही ज़्यादा दुखद बात है कि हमें कहीं ना कहीं ज़्यादा एक अलोकेशन ज़्यादा करने की ज़रूरत है। जैसे कि इलेक्ट्रॉनिक्स में, IT में, रिन्यूएबल एनर्जी में, इसमें हमारे यहाँ पर ज़्यादा रिसर्च अभी तक हो नहीं रही है। ठीक है, दूसरी तरफ अगर डेवलप्ड कैपिटलिस्ट कंट्रीज़ की बात करें तो वो defence related research and development है ना, उसमें ज़्यादातर रोल प्ले करवा रहे हैं प्राइवेट सेक्टर के, जबकि इंडिया में क्या हो रहा है कि डिफेंस रिलेटेड जो भी आर एन डी है उसमें पब्लिक सेक्टर, दैट मीन्स ज़्यादातर सरकार खर्चा उठा रही है, जबकि सरकार को काम क्या करना चाहिए कि साइंस एंड टेक्नोलॉजी में इस तरीके से आर एन डी को प्रमोट किया जाए जो कि हमारे यहाँ पर सोशल वेलफेयर को प्रमोट करे। अब डिफेंस की ऋण की बात की जाए तो इनमें प्राइवेट सेक्टर का अगर प्रमोशन हो तो वो ज़्यादा अच्छी बात है। ठीक है, तो ऐसे में हमें ज़रूरी है कि जी ई आर डी है उसको राइज करना अपने आप में एक इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाती है। फिर आगे राइटर ये बताना चाहते हैं कि ग्लोबली अगर देखें तो research and development intensive areas अभी तक मेन फोकस किस पे है? प्राइवेट सेक्टर तो देखो पैसा कमाने के लिए करता है, ये तो डाउट है ही नहीं। तो इसमें एक तो फार्मास्यूटिकल्स, अभी कोविड के टाइम पे देखो कितना ज़्यादा मतलब प्रॉफिट मेकिंग की गई है जो प्राइवेट सेक्टर की जो भी इंस्टीट्यूशन है, और एक बायोटेक्नोलॉजी। इसके अलावा IT hardware, software, automobile, material, chemical, aero aerospace, defence, इन पर भी प्राइवेट सेक्टर बहुत फोकस करता है। बट जो एक रेशो है, रेशो ये कि कहाँ पर किसका कितना खर्चा हो रहा है, तो उसमें ये देखो ग्लोबली चल रहे हैं हम ना, तो प्राइवेट सेक्टर 2001-2002 की अगर बात करें तो प्राइवेट सेक्टर की स्पेंडिंग कितनी थी रिसर्च एंड डेवलपमेंट में 19, और पब्लिक सेक्टर की 81, मतलब 100 में से 90 पार्ट्स तो कंट्रीब्यूट कर रहा था प्राइवेट सेक्टर और 81 पार्ट कंट्रीब्यूशन आ रहा था किसका, पब्लिक सेक्टर का, जो कि बढ़कर के कितना हो गया thirty five इंस टू सिक्सटी फाइव, जो कि 2011 में, और उसके बाद में अभी तक कोई चेंजेस नहीं आए। अब आप देखो कि प्राइवेट सेक्टर जो है वो आर एन डी में पैसा कब खर्च करता है, जब मैन्युफैक्चरिंग अच्छे से प्रमोट हो। और जबकि हमारे कंट्री की अगर बात करें तो हमारे कंट्री में अभी तक मैन्युफैक्चरिंग के ऊपर इतना फोकस किया नहीं गया है। ये इंटरनेशनल ट्रेंड शो कर रहे हैं। इसका मतलब ये हो गया कि अभी जो सरकार की जो पॉलिसी है जिसमें मैन्युफैक्चरिंग हब बनाने की बात की जा रही है, उसको आर एन डी से कॉम्प्लीमेंट करवाना ज़रूरी है। फिर आ जाओ 2011-12 से 2017-18 के बीच में कि हमारे यहाँ से जो यूनिवर्सिटीज़ या इंस्टीट्यूशंस जहाँ से हमारे यहाँ पर आर एन डी में काम किया, किया जाता है, उनके नंबर्स तो इतने बढ़ गए हैं, उनसे जो डॉक-, डॉक्टरल डिग्री लेकर के जो पी एच डी करके जो लोग निकलते हैं उनके नंबर्स तो बहुत बढ़ गए हैं। डॉक्टरल डिग्री कितनी मिल रही है हमारे देश में एनुअली? सात सौ बावन से बढ़कर के 2011-12 में केवल सात सौ बावन मिलती थी, जो कि 1016 तक पहुंच चुकी है। इसके अलावा आ, मतलब यूनिवर्सिटीज़ तो इतनी बढ़ चुकी हैं सात सौ बावन से 1016 तक, और डॉक्टरल डिग्री कितनी मिलने लग गई, 10,000 मिला करती थी, जो कि बढ़कर के 24,474 तक हो गई है। इसका मतलब हमारे यहाँ पर इंस्टीट्यूशन भी बढ़ रहे हैं और जो, अ, अ, कहते हैं ना कि एक्सपर्टाइज जो इंडिविजुअल होने चाहिए, है ना, जिनके पास में डिग्री होती है, तो डिग्री होल्डर्स की भी कमी नहीं है। पर सवाल क्या है कि जो एक स्टैंडर्ड होना चाहिए आर एन डी का, उस स्टैंडर्ड तक वो डॉक्टरल डिग्री होल्डर जो हैं वो परफॉर्म नहीं कर पा रहे हैं। तो इस सिचुएशन में हमें ज़रूरत क्या है कि जो दूसरे इंस्टीट्यूशंस हैं जिनको फंडिंग बहुत कम अलोकेट की जा रही है उन पर ध्यान दिया जाए। For example D S T, D B T, I C M R, C S I R, ये जो हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं अपने अपने डोमेन में। तो इनका अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है यूनिवर्सिटीज़ के साथ कोलैबोरेट करने में। और यूनिवर्सिटीज़ में जो कोई भी, अ, मान लो कोई भी मास्टर डिग्री कर रहा है या पीएचडी कर रहा है, तो उनका कोलैबोरेशन इनके साथ में होता है, क्योंकि प्रोजेक्ट्स जो भी होते हैं उन प्रोजेक्ट्स को funding D S T, D B T, I C M R और सी एस I R के द्वारा दिया जाता है। तो बोला इनके लिए फंडिंग अलोकेशन ज़्यादा होनी चाहिए, जिसको हमने अभी तक बहुत कम कर रखा है। फिर आ जाती है बात नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 की। इसमें सीधी सी स्टेटमेंट दी गई है कि रिसर्च और इनोवेशन है ना एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस में, जिस उसको हम जितना प्रमोट करेंगे उतना ही हमारे देश के लिए फ़ायदे वाली चीज़ होगी। साथ में जो best teaching and learning processes हैं उनको हम फोकस में रखेंगे, ठीक है। इसके अलावा नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 क्या कहती है कि नेशनल रिसर्च फाउंडेशन स्टैब्लिश किया जाएगा, जिसमें कॉम्पिटिटिव मैनर में फंडिंग अलोकेट की जाएगी। इसका मतलब कि जैसे कोई भी एक परफॉर्मेंस, कोई भी एक टास्क दे दिया कि भाई एक गांव है, गांव में हमारे यहाँ पर ये प्रॉब्लम चल रही है कि मान लो वहाँ पर हंगर भी है, वहाँ पर पानी की कमी भी है और वहाँ पर जॉब क्रिएट करनी है, ठीक है, तो आप कैसे करोगे? तो इस इस कंपटीशन में जब research development R and D से रिलेटेड जो लोग हैं वो काम करेंगे तो बेस्ट जो मॉडल सजेस्ट करेगा उसको उसके कंपटीशन के हिसाब से बजट अलोकेट कर दिया जाएगा। इससे क्या होगा कि एक तो अच्छी क्वालिटी का मॉडल मिलेगा और दूसरा उस मॉडल को हम पेटेंट करवा करके दूसरे कंट्रीज़ को हम बेच भी सकेंगे। तो बोलो बहुत फ़ायदा होता है इस चीज़ से, ठीक है ना। इसके अलावा पीयर रिव्यू, दैट मीन्स कि एक ग्रुप ने अगर अच्छा मॉडल तैयार किया है तो दूसरा जो ग्रुप है वो भी उसको रिव्यू कर सकता है। अगर उस मॉडल में कुछ कमियां रह रही हैं तो उसको करेक्ट आउट भी कर सकते हैं और उससे लर्न भी कर सकते हैं। तो ये एक तरीके की सिस्टम हमारे यहाँ पर लर्निंग सिस्टम में लाने की ज़रूरत है। फाइनेंस मिनिस्टर ने 2021 का जो बजट स्पीच था उसमें ये बोला था कि आने वाले टाइम पे आर एन डी के लिए लगभग पचास हज़ार करोड़ रुपए का अलोकेशन किया जाएगा, बट रियलिटी ये है कि अभी तक इतना अलोकेशन नहीं हो पा रहा है। तो ज़रूरत क्या है कि सेंट्रल गवर्नमेंट अभी जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट के लिए जितना अलोकेशन हो रहा है, जिसमें कमी आ रही है, उस कमी को पूरा करे। ज़्यादा भी नहीं तो कम से कम जीडीपी का एक परसेंट तक तो आर एन डी पे हमें खर्च करना ही चाहिए। ठीक है, आज देखा जाए तो पब्लिक स्पेंडिंग को 80 परसेंट तक राइज किया जाए ना, तब जा कर के हम इस टारगेट को अचीव कर पाएंगे। कौन से को? पचास हज़ार करोड़ रुपए वाला जो टारगेट है उसको। ठीक है, तो अभी तक जो आप और हम अलोकेट कितना कर रहे हैं, only point six six percent of GDP. तो ये राइज करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और जो नेशनल रिसर्च फाउंडेशन होगा वो इमीडिएटली इस खर्चे के, ये जो डेफिसिट है इसको जैसे गवर्नमेंट फुलफिल करे तो उसको अलोकेट करे किनको, C S I R, D S T, S E R B, D B T, I C M R, I C A R. ये एजेंसीज हैं जो कि हमारे यहाँ पर रिसर्च एंड डेवलपमेंट को बहुत प्रमोट करती है। अब एस ई आर बी की बात करें, इसकी फुल फॉर्म से आप समझ जाओगे कि ये क्या है, साइंस इंजीनियरिंग रिसर्च बोर्ड। ये बेसिकली ऑलरेडी फंडिंग प्रोजेक्ट्स को फंड करने का काम करती है। तो यहाँ पर राइटर क्या बोलना चाह रहे हैं कि ये जो एस ई आर बी जो कि एग्जिस्टिंग बॉडी है, इसी को आप अपग्रेड कर दो, इसी में अगर कोई कमियां हैं तो उनको देखो, और इसी में अगर आप जो नेशनल रिसर्च फाउंडेशन के जो प्रोविज़न डालना चाहते हो वो डाल करके और एस ई आर बी को ही प्रमोट करके एन आर एफ बना दो। अलग से नई बॉडी बनाने से क्या मतलब है, है उसको ही अपग्रेड कर दो। इससे क्या होगा, कॉम्प्लिकेशंस भी नहीं बढ़ेगी और फालतू में जो रिसोर्सेज अलोकेटेड है एस ई आर बी के वो वेस्टेज भी नहीं जाएंगे। इसके आगे देखें, ये एस ई आर बी को अपग्रेड करके एन आर एफ में हम कन्वर्ट करेंगे ना, तो उसके साथ में एक पोर्टल, प्रॉपर डिजिटल प्लेटफॉर्म पे काम भी किया जाए, जिससे कि एक प्रॉपर इंफॉर्मेशन शेयरिंग भी हो सके, जैसे कि कौन से प्रोजेक्ट चल रहे हैं, उन प्रोजेक्ट में कितनी फंडिंग की रिक्वायरमेंट है, और साथ में इंफॉर्मेशन शेयरिंग के बेसिस पे एक बेटर अंडरस्टैंडिंग भी बन पाएगी। ठीक है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट में जितने भी प्रोजेक्ट्स हैं उसमें पब्लिक इंस्टीट्यूशंस तो देखो काम करने ही ज़रूरी है, क्योंकि प्राइवेट सेक्टर जल्दी से नहीं आएगा इतनी जल्दी अट्रैक्ट होकर के। और दूसरी तरफ स्टार्टअप्स का हम एक इकोसिस्टम डेवलप कर रहे हैं तो उसमें भी हमें सपोर्ट देना चाहिए, दैट मीन्स पब्लिक और स्टार्टअप दोनों। इसके अलावा एक कॉम्प्रिहेंसिव कवरेज होना चाहिए जितना भी खर्चा किया जा रहा है आर एन डी पे। ठीक है, देखो डेवलप्ड कंट्रीज़ की जो प्रैक्टिसेस हैं उनसे भी हम लर्न कर सकते हैं, तभी इंडिया अपने आप को सेल्फ रिलायंट बना सकता है। अब देखो इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज़ आ जाती है, दैट इज़ ह्यूमन रिसोर्स. अब सीधी सी बात है कि जब तक हमारे पास में मैन पावर नहीं होगी तब तक हम कैसे खुद को अपग्रेड कर पाएंगे। तो इसके लिए क्या किया जाए कि आने वाले पाँच से छः सालों में हर साल, पाँच से छः सालों में लगभग लगभग हर साल नहीं, लगभग लगभग पाँच हज़ार साइंटिस्ट या स्टूडेंट्स की हमें ज़रूरत है जिनके पास में एक्सपर्टाइज हो अपने अपने डोमेन की, और वो एक्सपर्टाइज हम कैसे गेन करवा सकते हैं? जिन भी डेवलप्ड कंट्रीज़ या जो भी डेवलप्ड डेमोक्रेटिक कंट्रीज जिनके साथ में हमारे रिलेशंस अच्छे हैं, उन कंट्रीज़ में जाकर के उनको वहाँ पर ट्रेनिंग दिलाई जाए, वहाँ पर लर्निंग करवाई जाए और फिर वो इंडिया में आकर के अपनी एक्सपर्टाइज और अपनी लर्निंग का फ़ायदा दें। इससे क्या है कि हम दूसरे कंट्रीज़ की प्रैक्टिसेस को भी समझ सकेंगे, बेस्ट क्वालिटी की लेबोरेटरीज जो अब्रॉड में अवेलेबल वहाँ पर उनकी जॉब करवाई जाए, उनको ट्रेनिंग करवाई जाए। इसके अलावा जो डॉक्टरल या पोस्ट डॉक्टरल इंडिविजुअल्स हैं जिनके पास में डिग्री अवेलेबल है, उनको और ज़्यादा अच्छे से रेम्यूनरेट करते हुए उनको और एनकरेजमेंट देने की ज़रूरत है कि भाई आप और अच्छे से काम करो जिससे कि हमारे देश को आर एन डी में और ज़्यादा सक्सेस मिले। ठीक है, तो यही चीज़ें बार-बार बताई जा रही हैं। तो ऐसे में ह्यूमन रिसोर्स की बात आ गई, बजटरी एलोकेशन की बात आ गई, इंस्टीट्यूशंस को स्ट्रेंथन करने की बात आ गई, या इंटरनेशनली हमारी कोलैबोरेशन उनके साथ की बात करें, जैसे Australia India, Australia US, Austra-, sorry India, India US, India UK, India you, India Europe और इंडिया ऑस्ट्रेलिया, बोले इन कोलैबोरेशंस का हम बहुत फ़ायदा उठा सकते हैं। ठीक है, और जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट के लिए जो फंडिंग है, जो स्टेगनेंट है, फंसी पड़ी है, उसको हमें बढ़ाने की ज़रूरत है। ठीक है, फास्ट ट्रैक मोड में डिसीजन मेकिंग होनी चाहिए, इन्फॉर्मेशन प्रॉपर शेयरिंग हो और इन्वेस्टर्स को भी अलाउ किया जाए, क्योंकि सीधी सी बात है कि प्राइवेट सेक्टर जब तक आगे नहीं, लीड रोल प्ले नहीं करेगा ना, तब तक हमारे यहाँ पर इंडिपेंडेंस नहीं आ पाएगी, हम कहीं ना कहीं टेक्नोलॉजिकली बाहरी देशों पर ही डिपेंडेंट रह जाएंगे। तो ज़्यादा भी नहीं ना, तो सरकार को आने वाले तीन सालों में जीडीपी का एक परसेंट तक खर्चा करना चाहिए आर एन डी पे, बढ़ा करके। अभी पॉइंट सिक्स सिक्स है ना, इसको एक परसेंट तक लेके जाओ, और वैसे देखा जाए तो दो परसेंट और उससे ज़्यादा भी राइज करना है। तो बोले ये एकदम अच्छा टाइम है जब हम आज़ादी का पचहत्तरवां साल सेलिब्रेट कर रहे हैं। ठीक है, तो ये science technology research and development से संबंधित बहुत ही अच्छा आर्टिकल था, समझा हमने। आगे चलते हैं।